इस बच्चे का डिलेड माइडी स्टोन है जिससे कि यह जो एड़ी अपना उठा के चलता है इसका मैं स्टेचिंग कर रहा हूं क्योंकि इसकी मसद बहुत ज्यादा टाइट है इसलिए पहले हम जो है को मसद स्टेच करके रखते हैं कम से कम 12-13 सेकंड इसको होल्ड करके रख सकते हैं इस्टेचिंग फिर इसके बाद हमस्टिंग मसद होता है यह भी टाइट हो जाते इसकी अम लोग स्टेचिंग करते हैं इसको भी कम से कम 12-13 रेपिटेशन कराएंगे इस्टेचिंग जिससे कि मसद थोड़ी धीली हो फिर इसको चलने में बहुत अराम मिलेगा फिर उसके बाद जो हैं हम लोग pelvic bridging exercise होता है करा रहे हैं इसको भी कम से उपर उठा के 10 जे 12 सेट होल करके रखना रहता है वान तो ट्री फोर 15 6 7 8 9 10 फिर इलेक्स कर लें फिर उठाक रखेगा इसको भी करना है हम लोगों को फिर उसके बाद जो है अदक्टार मसल्स के लिए हम लोग जो है दोनों पैर एक पास में करके उसके बाद उसको इसको इसको भी कम से कम 15-20 रिपीटेशन कराएंगे जिसे कि इसकी अदक्टार मसल्स धीली हो जाए और यह चलने में असानी होगा इसको फिर यह कैची बना के भी नहीं चलेगा और ए और इसका फिर एसलार होता है लेग राइजिंग उसको भी करा रहे हैं कि इसका पैर पूरा उपर तक नहीं जाता है तो पहले इस कितना सही है दिखाओ हाथ करो सई पहले इनका पूरा जाम हो गया था जो कि हमने एक्सेसाइज कराया कम से कम 8-9 दिन अब तक यह वाला पूरा खुल गया इनका खुरो ऐसे सब्सक्राइज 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 अब इनका खाली पैर का बचा है पैर का जो है दीरे-दीरे करके आएगा खड़े जाओ दिखाओ पैर वाला जो कि यह डिलेड माइडी स्टोन इसमें थोड़ा सा चलके अलकी और सब सही है चलो थोड़ा चलके दिखा दो चलो मैं पीछेज कर रहा है इदम सीधा चलना ठीक है क्योंकि इनकी एडी जो है हर मेंसा ही लूठा राता है क्योंकि उठा के चलते नीचे रखते नहीं जल्दी आओ इसलिए उनको अब हम लोग बैलेंसिंग एक्सरसाइज कराएंगे आज आओ चलो गोट